Hello Everyone, Welcome to TechSmart आज हम आपके लिए लेकर आए है एक दमदार Wi-Fi 6 Gaming Router की Unboxing and Performance Review जो है Asus का Tough Gaming Wi-Fi 6 Router इसका Model Number है Tough AX4200 Tough इसकी सीरीज है AXWiFi 6 को Denote करता है and 4200 इसका Wireless का Throughput है इस वीडियो में हम इस Router के Speed and Wireless Performance का Review करेंगे देखेंगे 14,000 उपया देने के बाद ये राउटर हमें क्या extra features देता है जो एक normal Wi-Fi राउटर में नहीं आते है तो चलिए करता है फटा फट इसकी Unboxing and देखते हैं बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है तब तक के लिए आप कीजिए वीडियो को Like and Channel को Subscribe बॉक्स में हमें मिलता है तफ गेमिंग, AX4200, Dualman Wi-Fi 6 राउटर RG45 केबल, पावर अड़ाप्टर and पावर अड़ाप्टर के अटेश्मेंट्स क्विक स्टार्ट गाइड and वारेंटी कार्ड चलिए बात करता है राउटर के Physical and Technical Specifications के बारे में यह है राउटर का डिजाइन काफी अच्छा गेमिंग लुक राउटर को दिया हुआ है यहाँ पर हमें LED इंडिकेटर्स मिलता है जैसे यह पावर का और यह 2.4 and 5 GHz के Wi-Fi Network की पावर LEDs है यह पोर्ट नमबर 1,2,3,4 की पावर LEDs है यह इंटरेज पोर्ट की पावर LED है यहाँ पर सफ की ब्रैंडिंग की गई है और राउटर का डिजाइन इस तरह की से डिजाइन किया गए कि कुछ भी लिक्वीड अगर इस राउटर पर ड्रॉप होता है तो डिरिकली स्लिप हो जाएगा चाहिए यहां से गिरे या यहां से तो यह काफी अच्छा सेप्टी इस राउटर में हमें मिलता है चार नॉन डिफ्टेचबल हाईगें एंटिना इसमें लगे हुए है प्लस बैक साइड में हमें तोटल पाच इथरनेट पोर्ट मिलता है यह वाला जो इथरनेट पोर्ट है यह वैंड और लैंड दोनों की तरह यूज किया जा सकता है इस पोर्ट की स्पीड 2.5 जीबी पीएस किये है मिन्स अगर आपके पास में 2500 Mbps तक का भी इंटरनेट कनेक्शन है तो यह राउटर उस कनेक्शन को भी यूज कर सकता है प्लस यह जो चार पोर्ट है यह 1 Gbps की स्पीड में आते है पोर्ट नमबर 1 और पोर्ट नमबर 2 दोनों को आप एग्रिगेट करके 2 Gbps का एक ही स्विच में bandwidth एग्रिगेट कर सकते हो यहाँ पर एक USB 3.0 का पोर्ट दिया हुआ है इसमें आप कोई भी हाड ड्राइब कनेक्शन करके आपके Macbook का Time Machine Backup ले सकते हो या कोई media server क्रिएट कर सकते हो या अपनी personal cloud drive भी क्रिएट कर सकते हो तो यह feature भी इस router में दिया हुआ है यहाँ पर power का socket है और power का button है यह reset का button यहाँ पर दिया हुआ है अगर आप अपनी router की settings mix कर देते हो password भूल जाते हो तो यहाँ से reset करके आप router को reconfigure कर सकते हो पीछे के side में wall mounting का option दिया हुआ है means आप इस router को wall mount भी कर सकते हो प्लस इस router में एक और कमाल का feature मिलता है जो है dual van का means यह जो USB port है इसके आप आपका USB modem connect करके load balancing कर सकते हो या फिर अगर आपके पास दो internet service provider के internet connection है तो इन दोनों ports के अंदर आप दोनों connection configure करके fallback create कर सकते हो means अगर आपका एक internet connection down होता है तो automatically दूसरे internet connection पे यह router आपका internet up कर देगा तो यह काफी अच्छा feature इस router में मिलता है जिससे आपका अगर emergency वाला काम है तो आपका internet हमेशा up time इस router में मिलेगा आपको चलिए अब बात करते हैं इसके wireless के specifications के बारे में यह एक dual band wifi 6 router है इस router में हमें 5 GHz and 2.4 GHz दोनों बैंड मिलता है प्लस यह router IEEE के 802.11ax के standard पर work करता है जो है wifi 6 5 GHz पर हमें इस router में 3706 MB PS की speed मिलती है प्लस 2.4 GHz पर हमें इस router में 574 MBPS की speed मिलती है प्लस इस router में हमें MU, MIMO and OFDMA का भी support मिलता है जिससे multiple devices जब wireless network पर connected होती है तो कौन सी device को कितना bandwidth का requirement है router smartly detect कर लेता है और उस device को as per requirement bandwidth provide करता है जो काफी अच्छा feature है प्लस यह router Asus की AI mesh technology को भी support करता है means अगर आपके पास same family के wireless routers है और आपके गर में multiple rooms है तो AI mesh technology की वज़े से आप single Wi-Fi name create करके आपके multiple rooms में एक ही Wi-Fi name use कर सकते हो प्लस इस router में हमें lifetime trend micro की तरब से AI protection मिलती है जिससे हमें malicious website और blacklisted IP address से आने वाले spam और thread से lifetime security मिलती है इस router में wireless की latest security WPA3 का भी support मिलता है जिससे काफी अच्छा wireless security हमें मिलता है चलिए अभी इस router को configure करके देख लेते हैं हमें कितना speed इस router से मिलता है कैसा इसका wireless का performance है हमारे पास में internet की speed है 1Gbps की और हमारी testing device है Samsung Galaxy S23 Ultra इस device पर हम सारे speed performance टेक करेंगे और हमारे speed के जो भी result आएंगे हमारे internet connection की speed के according आएंगे so finally हमने हमारे router को configure कर लिया है इसमें अब एक working internet connection है जिसकी internet की speed है 1Gbps सबसे पहले हम इस router पर test करेंगे hardware के दुरू ethernet पर हमें कितना internet का speed मिलता है सबसे पहले test हम perform करेंगे speedtest.net पर और देखेंगे हमें कितना internet का speed इस पर मिलता है और यह test हमने शुरू किया speedtest.net पर हमें मिला है अप्रॉक्सिमेटली 920 Mbps का डाउनलोड अप्लोड speed हमें मिला है 940 Mbps अब हम test करेंगे हमारे Samsung Galaxy S23 Ultra पर यह toughax4200 पासवर्ड डाल के 12345 Wi-Fi connect हो चुका है Wi-Fi 6 का symbol आप देख रहे हो यहाँ पर दिखाए दे रहा है और throughput इसका 2.2 Gbps तक का throughput क्रियेट किया है speed performance चेक कर लेता है so Wi-Fi बर हमें मिला है 867 Mbps का download speed and 934 Mbps का upload speed एक बार YouTube चला कर देख लेता है कैसा YouTube का 4 moments है 4K वीडियो प्ले कर के देख लेता है 4K Ultra HD वीडियो क्वालिटी हाइएस क्वालिटी 4K Ultra HD क्वालिटी ऐसे चला है इसे वीडियो हो यूटीब पर नहीं मॉमाई के अंदर ही हो so friends ये था असूस Tuff AX4200 Wi-Fi 6 गेमिंग राउटर का speed and wireless performance test अगर आपके पास 500 to 2500 Mbps का internet connection है तो आप इस राउटर को consider कर सकते हो ये राउटर सारे internet service providers के साथ compatible है 1200 Scarefit के flight में एक ही राउटर से अच्छा खासा performance आपको इसमें मिलेगा M.U.M.E.M.O. technology की वज़े से ये राउटर multiple devices को easily handle कर लेता है इस राउटर में आपको gaming और content कंजम करने में एक अच्छा experience मिलेगा अगर आप इस राउटर को buy करना चाहते हो तो इसकी buy link description में है और ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो please वीडियो को like कीजिए and channel को subscribe कीजिए that's it for this वीडियो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक कि लिए bye bye